टीईटी exam के लिए हम लोग करेंगे रीजनिंग के most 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 important question जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो पूरा वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस प्रश्न संख्या छियालीस से सैंतालीस के लिए निर्देश दिया गया है। क्या कहता है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द अक्षरों को चुनिए। जैसे कि आपका फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है और यहाँ पर आपका क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो इस टाइप का जब भी क्वेश्चन आता है, जिस प्रकार पहले का संबंध दूसरे से होता है या दूसरे का संबंध पहले से होता है, उसी प्रकार तीसरे का संबंध हमें चौथे से निकालना पड़ता है। ओके गाइस, तो मैं आपको बताना चाहूँगा, तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दिल्ली। और दिल्ली क्यों होगा मैं आपको बताना चाहूँगा। राजीव गांधी हवाई अड्डा जो है वो हैदराबाद में है। ओके, तो मतलब राजीव गांधी हवाई अड्डा जो है आपका कहाँ पर है, किस स्टेट में है? हैदराबाद। और इंदिरा गांधी हवाई अड्डा कहाँ पर है? ये ये हो जाएगा दिल्ली। अगला है टी यू का संबंध है ए बी से, तो सी डी का संबंध हमें निकालना है। मतलब कैपिटल टी और स्मॉल you का संबंध किससे, कैपिटल ए और स्मॉल बी से, ये है। तो इसको कैसे करेंगे? तो देखिए सभी के अल्फ़ाबेट कोड पता होने चाहिए। टी का जो अल्फ़ाबेट कोड होता है वो होता है ट्वेंटी और ए का होता है एक। ए का कितना होता है गाइस? एक होता है। और यू का कितना होता है? इक्कीस होता है। और बी का कितना होता है? दो। हो गया गाइस। तो एक एक की वृद्धि हो रही है। मतलब देखिए ऊपर टी से यू जब बन रहा है तो बी से कितना बन रहा है? इक्कीस। और ए से जो बी बन रहा है इसमें कितने का वृद्धि हो रही है? एक की वृद्धि। मतलब टी यू से बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा। और ए बी में भी ए से बी बनने में कितना जुड़ा? एक जुड़ा। मतलब दोनों एक ही कैटेगरी के हैं। मतलब पहले में भी एक जुड़ा और दूसरे वाले में ए बी में भी एक जुड़ा। इसी तरह हम लोग इसमें करेंगे सी डी में। तो देखिए सी का होता है तीन और डी का होता है चार, कितना जुड़ा? एक। अब एक चीज़ और देखिए, सी के बाद डी आ गया और इसमें देखिए सी में और डी जो है, पर सी जो है वो आपका कैपिटल लेटर में है और स्मॉल डी जो है वो आपका स्मॉल लेटर में है। तो ऐसे ही दो अल्फ़ाबेट चुनने हैं जिसमें पहला अल्फ़ाबेट आपका कैपिटल लेटर में हो और दूसरा अल्फ़ाबेट स्मॉल में हो। पहले में देखिए ऐसा है, नहीं है तो ये कट, दूसरे में है, नहीं है तो ये भी कट, तीसरे में है, नहीं है तो ये भी कट। लेकिन तीसरे चौथे में आपका देखिए पहला अल्फ़ाबेट आपका बड़ा है कैपिटल लेटर में और दूसरा अल्फ़ाबेट है स्मॉल लेटर में, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। और जे का देखिए अल्फ़ाबेट कोड होता है दस, के का होता है इलेवन, तो दस से ग्यारह बनने में कितना जुड़ा? एक, क्योंकि पीछे भी जुड़ा था तो यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन गाइस आपका बनता है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनिए। तो विषम शब्द आपके होते कौन कौन से हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा। जब भी क्वेश्चन ऐसा आए और विषम शब्द पूछा जाए तो उसमें चार ऑप्शन आपके दिए होंगे। चार ऑप्शन में आपके जो तीन ऑप्शन होंगे वो किसी ना किसी तरह से एक समान होंगे, लेकिन जो लास्ट का एक ऑप्शन बचता है चारों में से, तो गाइस वो हो जाएगा आपका विषम। तो इसमें से आपका विषम कौन सा होगा अड़तालीस में? ऑप्शन सी धूर्तता। क्यों होगा विषम, मैं आपको बताना चाहूँगा। ईमानदारी, सच्चाई और सत्यता, ये तीनों क्या हैं, आपस में पर्यायवाची हैं, मतलब एक दूसरे के समानार्थी हैं, लेकिन धूर्तता ये मेल खाता नहीं है तीन तीनों से। तो आपका विषम कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन संख्या उनचास से पचास के लिए निर्देश दिया गया है। क्या दिया गया है? नीचे एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें से एक पद जो है वो लुप्त है और दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। तो इसमें एक क्वेश्चन है, यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा, कैसे करेंगे देख लेते हैं। फोर्टी नाइन क्वेश्चन में यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर आएगा क्या? तो देखिए क्वेश्चन मार्क के पहले एक संख्या दी हुई है तेरह पॉइंट फाइव, मतलब तेरह पॉइंट फाइव जो संख्या दी हुई है, तो पीछे जो संख्याएं आपकी चार छः नौ दी हुई हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं पॉइंट का मल्टीप्लाई हुआ होगा, जीरो पॉइंट फाइव ऐसे करके कोई संख्या का मल्टीप्लाई हुआ ज़रूर होगा। तो देखिए चार से अगर छः बनाना है, आपको ध्यान में रखना है पॉइंट का मल्टीप्लाई ज़रूर हुआ होगा कि सभी में। तो चार से अगर छः बनाएंगे तो कैसे कर सकते हैं, अगर चार में डेढ़ का मल्टीप्लाई कर दें तो ये कितना हो जाता है, तो ये हो जाएगा आपका सिक्स पॉइंट जीरो या कह सकते हैं छः। अब हम लोग छः से नौ बनाएंगे तो छः में भी हम लोग क्या कर देंगे वन पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई। तो देखिए पंद्रह छक्का नब्बे, मतलब नाइन पॉइंट जीरो या कह सकते हैं नाइन, मतलब कंडीशन जो है, शर्त जो है वो सेटिस्फाइड कर गई। इसी प्रकार नाइन में भी हम लोग कितने का मल्टीप्लाई करेंगे, वन पॉइंट फाइव का, तो ये कितना हो जाएगा तेरह पॉइंट फाइव आ गया गाइस। जब सभी में डेढ़ का मल्टीप्लाई हुआ है तो आगे भी होगा, तो तेरह पॉइंट फाइव में वन पॉइंट फाइव का अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आंसर क्या आता है, तो आता है आपका बीस पॉइंट टू फाइव। तो ये किस में है, ऑप्शन डी में। तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है गाइस, हमें यहाँ पर बताना है कि क्या पर यहाँ पर क्या आएगा, ये क्वेश्चन मार्क जो है यहाँ पर क्या आएगा। तो सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठाएंगे, तो सभी के सबसे पहले अल्फ़ाबेट कोड पता होना चाहिए। तो सबसे पहले थोड़ा सा जूम कर लेते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। ओके गाइस, तो देखिए गाइस आई जी, आई जी में आई का कोड कितना होता है, नौ अल्फ़ाबेट कोड होता है। जी का होता है सात और एम का होता है तेरह और के का होता है इलेवन और आर का होता है अठारह, पी का होता है सोलह।
ओके गाइस, अब एक चीज़ देखिए, आई और जी के बीच डिफरेंस कितने का है, मतलब नौ से सात बनने में क्या हुआ है, दो घटा है। फिर एम से के बनने में मतलब तेरह से ग्यारह बनने में क्या हुआ है, दो घटा है। फिर आर से पी बनने में मतलब अठारह से सोलह बनने में क्या हुआ है, दो घटा है। तो ऐसा ऑप्शन हम लोग चुनेंगे जिनके बीच डिफरेंस दो का हो। तो जेड ए में, तो जेड का कोड होता है छब्बीस, ए का होता है एक, बैकवर्ड जाएंगे दो घटाएंगे तो हमें आना चाहिए दो, दो, लेकिन यहाँ पर आ रहा है एक, तो पहला ऑप्शन नहीं हो सकता है। बी वाला चेक करते हैं, ए का होता है एक, बी का होता है दो, दो का डिफरेंस होना चाहिए, मतलब पीछे जाना होगा, घटाएंगे मतलब बड़ी संख्या से छोटी संख्या घटाएंगे। तो यहाँ पर पहली जो संख्या होनी चाहिए वो बड़ी होनी चाहिए, दूसरी संख्या होनी चाहिए छोटी, लेकिन यहाँ पर पहली बड़ी बड़ी नहीं छोटी है तो दूसरा भी नहीं होगा। अब सी वाला चेक करते हैं, यहाँ पर चौबीस होता है एक्स का और वी का होता है बाईस का। अब देखिए चौबीस से बाईस बनने में कितना घटा, दो घटा, तो ये वाला आपका हो सकता है। अब डी वाला भी चेक करते हैं, जी का होता है सेवन, ई का होता है आपका फाइव, तो ये भी आपका आंसर हो सकता है। तो आपके दो आंसर तो नहीं हो सकते हैं, लेकिन आपका दूसरा मेथड काम कर जाएगा। तो सबसे पहले सभी के हम लोग अल्फ़ाबेट कोड तो पता ही थे, आई का होता है नौ और जी का होता है सेवन, एम का होता है तेरह, के का होता है इलेवन और आर का होता है अठारह और पी का होता है सोलह। आपको दो आंसर मिल रहे थे सी या डी में से, तो आप दूसरा तरीका लगाएंगे जिसमें आपको एक आंसर मिलेगा। तो सभी के सबसे पहले हम लोग पहले पहले अल्फ़ाबेट कोड देखेंगे। आई से सीधे एम बनाएंगे, तो नौ से तेरह बनने में कितना जुड़ा, चार, और एम से आर बनने में कितना जुड़ा, मतलब तेरह से अठारह बनने में, मतलब तेरह से अठारह बनने में या एम से अठा आर बनने में कितना जुड़ा, प्लस का पाँच जुड़ा। तो देखिए अब हम लोग एक चीज़ देखेंगे, पहले आपका चार जुड़ा, उसके बाद पाँच जुड़ा, मतलब सीरियल वाइज से चल रहा है, तो आगे कितना जुड़ेगा, छः। तो अठारह में अगर हम लोग छः जोड़ेंगे तो आपका कितना मिलेगा, ट्वेंटी फोर। तो पहला अल्फ़ाबेट आपका क्या हो गया, एक्स। तो देखिए सभी में हम लोग चेक करते हैं कि पहला अल्फ़ाबेट किस में एक्स है, ऑप्शन ए में है, नहीं है, बी में है, नहीं है, सी में आपका पहला अल्फ़ाबेट जो है एक्स मिल गया, लेकिन डी में पहला अल्फ़ाबेट एक्स नहीं मिला। तो आपका यही आंसर होगा, आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं। ये तरीका लगा के आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्या कहता है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा नंबर आएगा। तो एक एक कॉलम को हम लोग लेकर सॉल्व करेंगे, पहले कॉलम को, फिर दूसरे कॉलम को, फिर तीसरे कॉलम को। तो पहले कॉलम में आपका जो लास्ट का नंबर है यहाँ थर्टी सिक्स, ये कैसे बना, क्योंकि हमें तीसरे कॉलम में ही लास्ट का जो डिजिट है वो बनाना है, वो कैसे बना। तो हम लोग पहले में ये अप्लाई करके देखते हैं कि ये थर्टी सिक्स लास्ट वाला कैसे बना।
तो थर्टी सिक्स में आप बनाने के लिए क्या करेंगे, नाइन्टी थ्री ऊपर दिया है और फिफ्टी सेवन नीचे दिया हुआ है, मतलब पहली संख्या से दूसरी संख्या को अगर घटाएंगे, नाइन्टी सेवन से फिफ्टी सेवन को अगर घटाते हैं तो हमें क्या मिल जाता है, छत्तीस। इसी प्रकार सेकंड कॉलम में देख लेते हैं, एक सौ निन्यानवे से एक सौ सत्तावन घटाते हैं, एक सौ निन्यानवे से एक सौ सत्तावन घटा देते हैं तो हमें कितना मिल जाता है, फोर्टी टू। इसी तरीके से हम लोग इसमें भी कर देंगे, नौ सौ इकसठ से नौ सौ इकसठ से नौ सौ चौवालीस अगर घटा देते हैं, नौ सौ चौवालीस घटा देंगे तो हमें कितना मिलेगा, सत्रह। तो सत्रह ही आपका आंसर हो जाएगा। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है गाइस, एक निश्चित कोड में वीडियोस को ये लिखा जाता है, वुड को ये लिखा जाता है, तो उस कोड में राइट को कैसे लिखेंगे? तो वीडियोस के सारे अल्फ़ाबेट लिख देते हैं सबसे पहले, B I D E O S, और इससे क्या बना है आपका यू जे और सी एफ एन टी। अब सभी के अल्फ़ाबेट कोड पता होने चाहिए, तो कैसे करेंगे? यू का देखिए सबसे पहले ऊपर वाले कोड लिख देते हैं, वी का कोड कितना होता है, बाईस होता है, आई का कितना होता है, नौ होता है, ओ और बी डी मतलब डी का कितना होता है, चार होता है, ई का कितना होता है, फाइव होता है, ओ का कितना होता है, पंद्रह होता है, एस का कितना होता है, उन्नीस होता है। अब देखिए यू का कोड कितना होता है, ये होता है इक्कीस, जे का होता है दस, सी का होता है थ्री, एफ का होता है सिक्स, एन का होता है चौदह और टी का कितना होता है ट्वेंटी। तो देखिए बाईस से इक्कीस बनने में क्या हुआ है, एक घटा, फिर नौ से दस बनने में कित क्या हुआ, एक जुड़ा, फिर देखिए चार से पाँच तीन बनने में क्या हुआ, एक घटा, फिर देखिए पाँच से छः बनने में क्या हुआ, एक जुड़ा, अब देखिए पंद्रह से चौदह बनने में क्या हुआ, एक घटा, अब उन्नीस से बीस बनने में क्या हुआ, एक जुड़ा। मतलब एक चीज़ कॉमन हो गया, पहले माइनस एक हुआ, फिर प्लस एक, फिर माइनस एक, फिर प्लस एक, फिर माइनस एक, फिर प्लस एक, मतलब माइनस एक माइनस प्लस की सीरीज चलती जा रही है। तो देखिए वुड का भी ऐसे ही हुआ होगा, तो वुड के सब अब हम लोग सारे ही अल्फ़ाबेट लिख देते हैं, W O U L D. इससे क्या बना है आपका, B P T M C. सभी के अल्फ़ाबेट कोड पता होने चाहिए। डब्लू का कितना होता है लिख लेते हैं, डब्लू का होता है तेईस, ओ का होता है पंद्रह, यू का होता है इक्कीस और एल का कितना होता है ट्वेल्व और डी का होता है चार। अब वी का कितना होता है बाईस, पी का होता है सोलह, टी का होता है ट्वेंटी, एम का होता है तेरह, सी का होता है थ्री। अब देखिए तेईस से बाईस बनने में क्या हुआ, एक हटा, पंद्रह से सोलह बनने में क्या हुआ, एक जुड़ा, अब इक्कीस से बीस बनने में क्या हुआ, एक हटा, बारह से तेरह बनने में क्या हुआ, एक जुड़ा, अब चार से तीन बनने में क्या हुआ, एक एक घटा। मतलब इसमें भी वही सीरीज़ है, माइनस एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक, यही सीरीज़ है। तो हम लोग राइट के लिए भी यही करेंगे। तो राइट के सारे अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं, R I G H T, सभी अल्फ़ाबेट लिख दिए और इसके अल्फ़ाबेट कोड लिख देंगे। आर का होता है अठारह, और आई का होता है नौ, जी का होता है सेवन, और एच का कितना होता है आठ, टी का कितना होता है ट्वेंटी। अब सबसे पहले अठारह में एक घटाएंगे तो आपको कितना मिलेगा, सत्रह। अब एक जोड़ेंगे नौ में तो आप कितना मिलेगा, आठ, सॉरी दस मिलेगा। अब एक घटाएंगे सात में तो आपका कितना मिलेगा, छः। अब एक जोड़ेंगे आठ में तो आपको कितना मिलेगा, नौ। अब बीस में एक घटाएंगे तो आपको कितना मिलेगा, उन्नीस। आप सभी के कोड लिख देते हैं। सत्रह किसका होता है, क्यू का, और दस किसका होता है, जे का, और छः किसका होता है, एफ का। आई किसका होता है, आई का। नौ किसका होता है, आई का, और उन्नीस किसका होता है, एस का। तो ये जो कोड मिला यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कोड किस कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन बी में, Q J F I S. देखिए मिल गया, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.